ये हमारी आज की गर्मी की एकदम बढ़िया ठंडक देने वाली, तरावट देने वाली रेसिपी जो एकदम chilled है, गर्मी को एकदम से दूर कर देगी। तो नमस्कार फ्रेंड्स, Pratibha's tasty kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं बना रही हूँ आज अंगूरी पुडिंग। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर पुडिंग बनाने में सबसे पहले हम बनाएँगे कस्टर्ड। कस्टर्ड बनाने के लिए हमने आधा लीटर फुल क्रीम दूध लिया है और दूध को मैंने एक पैन में डाल दिया है। डालने के बाद में जब तक हमारे दूध में उबाल आ रहा है तब तक हम क्या करेंगे कि एक ग्लास में लेंगे, आधा ग्लास के आसपास दूध लेंगे और दूध लेकर के गुनगुना दूध लेना है और उसमें हम दो टीस्पून डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। कस्टर्ड पाउडर डालकर हमें घोल लेना है। फ्रेंड्स, यदि आपके पास दूध नहीं है या आप दूध नहीं डालना चाहते तो आप इसे पानी में, सादा पानी में, गुनगुने पानी में घोल कर भी डाल सकते हैं, लेकिन इसको अच्छे से घुमा लें, मिला लें ताकि ये मिल जाए। इधर हमारे दूध में आ चुका है उबाल। अच्छे से जब एक दो उबाल आ जाएँगे तो आप पहले इसको चम्मच से अच्छे से चला दीजिए ताकि नीचे अगर ज़रा सा भी लग रहा हो ना तो हट जाए। और उसके बाद में हम एक हाथ से दूध को डालेंगे और दूसरे हाथ से इसे चम्मच से चलाते जाएँगे ताकि दूध, ये जो कस्टर्ड पाउडर है ना, वो क्या होता है, अगर नहीं चलाएँगे तो तले में चिपक जाता है और फिर हमारा पूरा कस्टर्ड ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसको लगातार चलाते जाएँगे जब तक कि ये अच्छी तरह से उबलने न लग जाए। तो आप देख सकते हैं कि अच्छे से उबल गया है और इसके बाद में हमने इसमें डाल दिया शक्कर। शक्कर डालकर हम चला देंगे और इसे ढक कर हम रख देंगे। गैस हमने पहले ही बंद कर दी थी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम अब हम बनाएँगे जो ग्रेप्स का सिरप है ना, वो बनाएँगे। आपके पास हरे अंगूर हैं, आप हरे ले लीजिए और अगर काले हैं, काले ले लीजिए। कभी कभी अंगूर ऊपर से ख़राब से हो जाते हैं तो उनका वो ख़राब हुआ हिस्सा आप काट दीजिए ऊपर ऊपर का और उसके बाद में उसको हम मिक्सी में डालकर पीस लेंगे। थोड़े अंगूर हम अलग भी निकाल लेंगे, आप चाहें। मैं यहाँ पर जो है काले वाले अंगूर का प्रयोग कर रही हूँ और मैं उस गार्निशिंग में हरे अंगूर का प्रयोग करूँगी। तो ये यहाँ पर हमने इसको पीस कर एक पैन कढ़ाई में चढ़ा दिया है और कढ़ाई में डालने के बाद में हमने इसमें डाल दिया है चार टीस्पून शक्कर। शक्कर डालने के बाद में हमें इसको अच्छी तरह से लगभग पाँच मिनट तक उबालना है ताकि एक शुगर सिरप बन के तैयार हो जाए चिपचिपा सा। तो ये देखिए शुगर सिरप बन चुका है, हमने उसे उतार दिया और यहाँ पर हमने वापस से अपना जो कढ़ाई थी वो रखी है और यहाँ पर मैंने लिए हैं कटे हुए बादाम, काजू और पिस्ता। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट अवेलेबल है ना, आप वो ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। कोई भी ऐसा नहीं है कि आपको यही लेना है। इनको हम रोस्ट इसलिए कर रहे हैं कि जो इनका क्रंचीपन है ना वो कायम रहता है। अगर हम ऐसे भी डाल सकते हैं, लेकिन ऐसे डालने में क्या है ना, वो बहुत सॉफ्ट से हो जाते हैं। तो यहाँ पर ये रोस्टेड वाले जो हमारे हैं ना, इनको हमने नट्स को निकाल लिया है अपनी एक अलग प्लेट में। और अब हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलेंगे, जहाँ पर हम ले रहे हैं आठ ब्रेड स्लाइस। आपके पास जो भी एक डिश है उसके नाप के हिसाब से आप कितने भी ब्रेड स्लाइस ले सकते हैं। ब्रेड स्लाइस को लेकर के हम यहाँ पर इसके किनारों को निकाल दिया है हमने, देखिए इस तरह से। और इसके बाद में हम इसको सेक रहे हैं, रोस्ट कर रहे हैं तवे के ऊपर। तवे पे आप बटर या घी किसी से भी रोस्ट कर सकते हैं। इस तरह से हमने इनको रख देंगे चारों को और हमें ये बिल्कुल धीमी आंच पर कुरकुरा होने तक इनको सेकना है, बार बार उलटते पलटते हुए। बीच बीच में हम उलटते पलटते रहेंगे ताकि ये दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन स्लाइस हमारे सिक जाएँ। ये देखिए इस तरह से मेरे पास जो है डिश बड़ी थी तो मैंने उस हिसाब से आठ लिए, आप छः ले सकते हैं, चार ले सकते हैं। हमें डबल लेयर लगानी है इसलिए मैंने यहाँ पर आठ स्लाइस लिए। इसी तरह से हम बाकी बचे जो चार हैं ना उनको भी सेक लेंगे। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस से। अब हमारी लेयरिंग के सारे इंग्रेडिएंट तो हो गए हैं तैयार। अब हम आते हैं कस्टर्ड की तरफ। कस्टर्ड को हम क्या करेंगे, एक बार जो हैंड ब्लेंडर है ना उससे ब्लेंड कर लेंगे तो एकदम स्मूथ और चिकना सा हो जाएगा, तो वो बहुत अच्छा सा हमारे उसमें जाएगा। तो ये देखिए हमने यहाँ पर कस्टर्ड को जो है ब्लेंड कर लिया है और ब्लेंड करने के बाद में अब हम आते हैं डिश की तरफ। तो डिश में सबसे पहले हम जो लेयर लगाएंगे वो हम लेयर लगाएंगे कस्टर्ड की, जो बना हुआ हमारा कस्टर्ड है उसकी हमें लेयर लगानी है। फ्रेंड्स ये इतना अच्छा और टेस्टी डेजर्ट बनता है ना कि आप किसी भी पार्टी में ही बनाएंगे ना तो लोग देखते ही रह जाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सबसे पहले लेयर लगा रही हूँ मैं कस्टर्ड की। तो कस्टर्ड हमने डाला है और इस तरह से हमें डालना है सबसे पहले कस्टर्ड को कि पूरी जो हमारी डिश है ना वो कवर हो जाए। आपकी कोई सी भी छोटी डिश है या लंबी डिश है आप उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। ब्रेड की जगह ना आप टोस्ट भी ले सकते हैं, टोस्ट को भी आप लेयर के रूप में लगा सकते हैं, लेकिन यदि आप ब्रेड लेंगे ना तो वो ज़्यादा टेस्टी बनता है, ये तो सही बात है। तो इस तरह से ये देखिए आप बर्थडे पार्टी हो, कोई भी पार्टी हो ना छोटी मोटी, आप इस डेजर्ट को एक बार ट्राई कीजिए, बिल्कुल गारंटी है कि सभी को बहुत पसंद आने वाला है। और सबसे बड़ी बात है कि न ये तला हुआ है, ना बहुत ज़्यादा इसमें ऑयल गया है, ना घी गया है और ना ही बहुत ज़्यादा हमने शक्कर डाली। तो ये देखिए यहाँ पर चारों ब्रेड स्लाइस को मैंने यहाँ पर जमा दिया और अब इसके ऊपर हम ब्रेड स्लाइस को कवर करते हुए डालेंगे शुगर सिरप। इस तरह से डालेंगे कि हमारे जो चारों शुगर जो ब्रेड स्लाइस है ना वो अच्छी तरह से कवर हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पर चारों ब्रेड स्लाइस को हमने शुगर सिरप से कवर कर दिया है, जो ग्रेप्स का सिरप बनाया था उससे कवर कर दिया। उसके ऊपर हमने अगली लेयर लगाई है, जो हमारे रोस्टेड नट्स है ना उनको हमने अच्छी तरह से फैला दिया है। तो मैंने पहले ही बताया आप कोई से भी नट्स ले सकते हैं, आप चाहें तो बिना रोस्ट किए हुए ले सकते हैं, लेकिन रोस्ट किए लेंगे तो उसका क्रंचीनेस बराबर बरकरार रहेगा। तो ये देखिए यहाँ पर हमने सारे जो रोस्ट जो नट्स हैं वो डाल दिए। उसके बाद हमने डाले हैं ग्रेप्स। आपके पास अगर दो प्रकार दोनों ग्रेप्स हैं ना, ग्रीन और ब्लैक, तो आप दोनों भी यूज कर सकते हो। ये देखिए हमने ग्रेप्स की भी लेयर बिछा दी है। ग्रेप्स के बाद इसको और हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए मेरे पास अनार के दाने थे तो मैंने अनार के दाने डाल दिए। बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास नहीं है आप बिल्कुल मत डालिए, और हैं तो डाल दीजिए तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए हमने यहाँ पर जो है फ्रूट्स की भी लेयर लगा दी और अब अब बढ़ते हैं अपनी अगली लेयर की। तो अब हम फिर से अपनी अगली लेयर लगाएंगे। उसी प्रोसेस में सबसे पहले हम कस्टर्ड डालेंगे, पूरे इसको कवर कर देंगे कस्टर्ड से, और कस्टर्ड डालने के बाद में हम इसके ऊपर फिर से ब्रेड स्लाइस को रखेंगे, फिर शुगर सिरप डालेंगे और शुगर सिरप के बाद में इसी तरह से हम फिर से फ्रूट्स की लेयर लगाएँगे और नट्स की लेयर लगाएँगे। तो ये देखिए इस तरह से हम ये लेयर को लगाएँगे। ये देखिए यहाँ पर हमारी दूसरी लेयर जो लेयर है वो भी तैयार है। अब हम एक फाइनल जो हमारी लेयर है ना वो हम सबसे ऊपर डालेंगे कस्टर्ड। कस्टर्ड से हम इसको पूरा अच्छी तरह से कवर कर देंगे, कहीं से भी खुला नहीं रखेंगे। ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कस्टर्ड से जो हमारी लेयर्स थी ना उनको पूरी तरह से कवर कर दिया है, ये देखिए। और उसके बाद में अब हम क्या करेंगे कि जो हमारे पास, मेरे पास ग्रेप्स हैं ग्रीन कलर के, तो अब मैं इसको ग्रीन कलर से गार्निशिंग करूँगी इस तरह से। ये देखिए इस तरह आप मन चाहे हिसाब से गार्निशिंग कर सकते हैं, अंगूर को ऐसे ही डाल सकते हैं। मैंने अंगूर को बीच से स्प्लिट कर लिया है, उसके बाद मैं इनको लगा रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने किनारे किनारे से स्प्लिट किए हुए अंगूर को अच्छे से डेकोरेट कर दिया है, अच्छे से इसको गार्निश किया है। और अब इसके बाद में हम क्या करेंगे कि इस पर हम डालेंगे अपने नट्स की लेयर। नट्स जितने हमारे पास है ना वो हम इस पर तो ये देखिए यहाँ पर हमने नट्स डाल दिए। उसके बाद मेरे पास अनार के दाने थे, मैंने अनार के दाने डाल दिए हैं। आप चाहे कोई और फ्रूट भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारी पुडिंग हो गई तैयार। अब मैंने इसको कवर कर दिया है। आपके पास यदि ढक्कन वाला नहीं है तो आप कोई भी प्लेट से लगकर दो से तीन घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख दीजिए। ये देखिए पुडिंग को दो घंटे हो चुके हैं, मैंने निकाल लिया है। कितनी सुंदर लग रही है और जितनी सुंदर दिखने में उतनी टेस्टी भी है। तो आप भी ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।